हेलो फ्रेंड्स, मेरे palmistry and astrology video channel पे आपका स्वागत है। तो आज हम एनालिसिस करेंगे सैंड का और चेक करेंगे इसमें क्या-क्या नई चीज़ें हमें सीखने के लिए मिलती हैं। तो एज यूजुअल शुरू करूंगा फिंगर्स के एनालिसिस से, उसके बाद चेक करेंगे फिंगर्स की सेटिंग को एंड माउंट्स को, और सबसे लास्ट में हम चेक करेंगे लाइंस को। इस तरह से पूरे हैंड का जो एनालिसिस है हम कंप्लीट करेंगे। तो चलिए मैं शुरू करने जा रहा हूं, साथ साथ ड्रॉ करता जाऊंगा आपके लिए ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताना चाहूंगा, यह जो नंबर आपको आपकी स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा है यह मेरा WhatsApp नंबर है। अगर आप भी अपने हाथ की वीडियो बनवाना चाहते हैं या फ़ोन कंसल्टेशन लेना चाहते हैं तो आप हमें WhatsApp के ज़रिए, सिग्नल के ज़रिए या फिर टेलीग्राम के ज़रिए मैसेज सेंड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी जो हथेली है कुछ इस तरह से एक स्क्वायरिश शेप में नज़र आ रही है, जो इंडिकेट करती है एक हार्डवर्किंग टाइप की नेचर को। और अगर इनकी फिंगर्स की बात की जाए तो आप यहाँ पर देख सकते हैं फिंगर्स काफ़ी अच्छी लेंथ में है, बिल्कुल स्ट्रेट है, जिसकी वजह से एक एनालिटिक टाइप की पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की रहती है। साथ ही साथ काफ़ी अच्छी एनर्जी एंड स्टेमिना भी ऐसे व्यक्ति के भीतर आपको देखने को मिलेगा। अगर हम इनकी तर्जनी उंगली की बात करें यानी गुरु फिंगर की, तो आप यहाँ पर देख पाएंगे काफ़ी अच्छी लंबाई में इनकी गुरु फिंगर नज़र आ रही है, काफ़ी थिक है, जो इंडिकेट करती है बहुत अच्छी एनर्जी एंड स्टेमिना को, और साथ ही साथ काफ़ी स्ट्रॉन्ग लीडरशिप क्वालिटीज़ को भी। ऐसे व्यक्ति स्पिरिचुअल माइंडेड होते हैं, धर्म कर्म के कामों में रुचि रखने वाले और दूसरों को सही रास्ता दिखाने वाली, दूसरों को गाइड करने वाली पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिलेगी। अगर हम इनकी शनि फिंगर की बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं शनि फिंगर लंबाई में काफ़ी अच्छी है। इस तरह की शनि फिंगर नेटिव को मेहनती नेचर का बनाती है। ऐसे नेटिव डिसिप्लिन्ड होते हैं, एक न्यायप्रिय और अनुशासन प्रिय टाइप की नेचर ऐसे व्यक्ति की आपको देखने को मिलेगी। और अपनी इन्हीं खूबियों की वजह से जीवन में अच्छी तरक्की कर पाने में भी ऐसे व्यक्ति ज़रूर कामयाब हो जाते हैं। अगर हम इनकी सूर्य फिंगर की बात करें तो आप यहाँ पर देख सकते हैं लंबाई में सूर्य फिंगर इनकी तर्जनी के लगभग इक्वल पहुंचती हुई, काफ़ी स्ट्रेट और बिल्कुल अच्छी लेंथ में इनकी सूर्य फिंगर नज़र आ रही है, जो क्रिएटिव टाइप की पर्सनैलिटी को इंडिकेट करती है। ऐसे व्यक्ति की जो क्रिएटिविटी का लेवल है काफ़ी अच्छा रहता है, बहुत अच्छी आर्टिस्टिक क्वालिटीज़ भी ऐसे व्यक्ति के भीतर आपको देखने को मिलेंगी। लेकिन साथ ही साथ थोड़ी रिस्क टेकर टाइप की पर्सनैलिटी भी ऐसे नेटिव की रहती है जिनकी यह फिंगर अच्छी लंबाई में हो, बिल्कुल स्ट्रेट हो। अगर इनकी मरकरी फिंगर की बात की जाए तो थोड़ी सी लो सेट है। अगर हम इनकी फिंगर्स के बिल्कुल नीचे एक लाइन ड्रॉ करें तो कुछ इस तरह की एक रेखा आपको बनती हुई नजर आएगी, जिसमें आप देख सकते हैं इनकी सूर्य फिंगर, इनकी शनि की फिंगर और गुरु फिंगर तीनों की तीनों हाई सेट हैं, जबकि इनकी मरकरी फिंगर थोड़ी सी लो सेट होती हुई, थोड़ा नीचे से शुरू होती हुई, जिस वजह से थोड़ी हेजिटेशन भरा स्वभाव ऐसे व्यक्ति का रहता है, थोड़ी नेचर जो है शाई रह सकती है। लेकिन ओवरऑल अगर आप देखेंगे इस फिंगर की लंबाई काफ़ी अच्छी है, लेंथ में बिल्कुल भी कमी नहीं है, जिस वजह से नेटिव का बिजनेस एक्यूमेन और नेटिव के कम्युनिकेशन स्किल्स काफ़ी बेहतर आपको देखने को मिलेंगे। अगर हम इनके माउंट्स की बात करें तो आप देख सकते हैं इनका जो गुरु पर्वत का एरिया है काफ़ी प्रोमिनेंट नज़र आ रहा है। गुरु फिंगर भी काफ़ी अच्छी लंबाई में है। इस एरिया की हम बात कर रहे हैं जिसको हम गुरु पर्वत कहते हैं। इस माउंट के ऊपर खड़ी रेखाओं का होना बहुत ही पॉजिटिव होता है। जैसे यह रेखाएं आप देख सकते हैं नीचे से ऊपर की तरफ चलती हुई यह रेखाएं, जिन्हें हम तरक्की की रेखाएं कहते हैं, ऐसी रेखाएं अगर गुरु पर्वत के ऊपर मौजूद हों तो ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में काफ़ी अच्छी तरक्की कर पाने में कामयाब रहता है और काफ़ी नॉलेजेबल पर्सनैलिटी ऐसे व्यक्ति की रहती है जिनका गुरु पर्वत प्रोमिनेंट हो, गुरु फिंगर भी अच्छी स्ट्रेंथ में हो। अगर हम इनके अंगूठे के ऊपर बनने वाले यव के चिन्ह की बात करें तो आपको यहाँ पर एक बहुत ही क्लियर रेखाओं से यव की आकृति, इस तरह की एक रेखा आपको एक आंख जैसी शेप आपको बनती हुई नजर आएगी। इस तरह का चिन्ह अंगूठे के ऊपर बनना नेटिव को काफी अच्छी सिक्स सेंस देता है। ऐसे व्यक्ति को आने वाली घटनाओं का पूर्वाभास हो सकता है। कुछ भी अच्छा या बुरा खुद के साथ होने वाला हो, अपने किसी रिलेटिव या मित्र के साथ होने वाला हो, तो ऐसी चीज़ों का आभास नेटिव को पहले से ही हो जाता है। ऐसे नेटिव की सिक्स सेंस स्ट्रांग होती है और साथ ही साथ ऐसे नेटिव की पूर्वानुमान की क्षमता काफ़ी बेहतर आपको देखने को मिलेगी। अगर हम बात करें इनके शनि पर्वत की तो आप देखेंगे बिल्कुल फ्लैट शनि माउंट, और अगर हम शनि रेखा की बात करें तो वो हमें यहाँ पर थोड़ी सी वीक होती हुई नजर आ रही है। आपको यहाँ पर एक रेखा नजर आएगी जो आगे चलकर इस रेखा के माध्यम से आगे का रुख कर रही है। इस तरह की ओवरलैपिंग बीच में होना और शनि रेखा का एक बार रुक कर दोबारा से चलना जीवन में रहने वाले उतार चढ़ावों को इंडिकेट करता है। लेकिन इस तरह की रेखा हाथ में मौजूद हो तो नेटिव अपने जीवन में अपनी मेहनत के बलबूते पर काफ़ी अच्छी तरक्की कर पाने में कामयाब रहता है। जब कुछ इस तरह क्योंकि एक रेखा जो आपको शनि पर्वत के करीब पहुंचती नजर आए तो ऐसे व्यक्ति को बाहरी लोगों से सपोर्ट मिलती है ऐसे व्यक्ति के विदेश जाने के चांसेस भी काफ़ी स्ट्रांग रहते हैं। फॉरेन ट्रैवल और फॉरेन से इनकम होने के योग भी काफ़ी अच्छे बनते हैं जब यह भाग्य रेखा चंद्र पर्वत यानी इस एरिया से शुरू हो और शनि पर्वत तक पहुँच जाए। अगर हम इनके सूर्य पर्वत की बात करें तो आप यहाँ पर देखेंगे सूर्य पर्वत का जो एरिया है हल्का सा दबता हुआ और सूर्य रेखा आपको यहाँ पर कटती हुई इस तरह से नजर आएगी। सूर्य माउंट का दबना और सूर्य रेखा का बीच में आकर कटना इंडिकेट करता है कि जीवन में यश की कमी रह सकती है। ऐसा व्यक्ति दूसरों के लिए कितना भी काम कर ले, दूसरों की कितनी भी हेल्प कर ले, बदले में कोई इनाम, कोई एप्रिसिएशन नहीं मिल पाता, जिसे हम यश की कमी कह सकते हैं। अदरवाइज क्रिएटिविटी का लेवल अच्छा होगा क्योंकि इनकी जो सूर्य फिंगर है बिल्कुल स्ट्रेट और काफी लंबी है। अगर हम इनके मरकरी माउंट की बात करें तो हल्का सा लो सेट माउंट जरूर है, लेकिन इस माउंट के ऊपर आपको कुछ इस तरह की बारीक सीधी खड़ी रेखाएँ नजर आएँगी, जिन्हें हम हीलिंग लाइंस के नाम से जानते हैं। ऐसी रेखाओं का होना नेटिव को सिंपैथेटिक स्वभाव का बनाता है। ऐसे व्यक्ति दूसरों की मदद करने वाले होते हैं। अपने शब्दों से, अपने कर्मों से, अपनी सलाह या कंसल्टेशन के जरिए लोगों की प्रॉब्लम्स को दूर करने की कैपेबिलिटी ऐसे व्यक्ति के भीतर भरपूर देखने को मिलेगी। चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक करते हैं इनकी मेजर लाइंस को। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इनकी जो हार्ट लाइन है कुछ इस तरह से एक कर्व्ड फॉर्मेशन में, इस तरह की कर्व्ड हार्ट लाइन का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव काफ़ी केयरिंग नेचर का होगा, थोड़ी इमोशनल पर्सनैलिटी भी ऐसे व्यक्ति की रहेगी। यहाँ से एक ब्रांच का निकलना और इस तरह का वी टाइप का सिंबल बनाना काफ़ी पॉजिटिव माना जाता है। जिन लोगों के हाथ में इस तरह का चिन्ह हो, जिसे हम विष्णु चिन्ह के नाम से जानते हैं, ऐसे व्यक्ति अपने जीवन में अगर ईमानदारी के रास्ते पर चलते रहें तो बहुत अच्छी तरक्की कर पाने में ज़रूर कामयाब हो जाते हैं। लेकिन इसके बिल्कुल ऑपोजिट, अगर ऐसा व्यक्ति जिसके हाथ पर यह चिन्ह बन रहा हो गलत रास्ते पर चलकर बेईमानी से धन कमाने की कोशिशें करने लगे तो जीवन में बड़ी दिक्कतें आ सकती हैं और तरक्की रुक सकती है। आप देख सकते हैं इनकी हार्ट लाइन पर आपको कुछ नीचे की तरफ निकलने वाली छोटी-छोटी डाउनवर्ड ब्रांचेस नजर आएँगी, जिसकी वजह से जीवन में कई बार इमोशनल सेटबैक्स का सामना भी करना पड़ता है। ऐसी रेखाएँ होने से नेटिव को कई बार उन्हीं लोगों से धोखा मिल जाता है जिनके ऊपर नेटिव बहुत अधिक ट्रस्ट करता हो और लेटर एज में चलकर कुछ माइनर हेल्थ इश्यूज का सामना भी इस तरह की ब्रांचेस की वजह से करना पड़ सकता है, जैसे ब्लड प्रेशर है, थायराइड है, कोलेस्ट्रॉल, ऐसी दिक्कतें जो नेटिव को कुछ परेशानियाँ, हार्ट से जुड़ी कुछ दिक्कतें लेटर एज में चलकर 50 की एज के बाद में दे सकती हैं। अगर हम इनकी मस्तिष्क रेखा की बात करें तो आप देखेंगे इनकी माइंड लाइन यहाँ पर आपको डबल होती नजर आएगी। सबसे पहले एक ब्रांच जो इनकी भाग्य रेखा में ही मर्ज होकर इस तरह से नीचे की तरफ चल रही है और एक ब्रांच यहाँ से निकलकर इस तरह से कर्व्ड फॉर्मेशन में एक फोर्क जैसी फॉर्मेशन यहाँ पर इनकी हथेली में मस्तिष्क रेखा के माध्यम से आपको बनती हुई नजर आएगी। इस तरह का फोर्क बनना इंडिकेट करता है कि नेटिव, नेटिव के भीतर काफी अच्छी क्रिएटिविटी रहेगी, ऐसे व्यक्ति की इमेजिनेशंस करने की यानी कल्पना करने की जो क्षमता है वो काफी स्ट्रांग होगी। अगर ऐसा व्यक्ति अपनी कल्पनाओं को, अपनी इमेजिनेशंस को चैनलाइज कर लेता है, एक कोई अच्छा काम करने लगे, जैसे कोई क्रिएटिविटी वाला काम, डिजाइनिंग, डेकोरेशन या फिर, अ, पेंटिंग, राइटिंग जैसे काम, ऐसे किसी काम में लग जाए जिस जहां पर नेटिव की इमेजिनेशंस जो है काम आ जाएं, तब यह चिन्ह नेटिव को काफी तरक्की दिलवाता है। अदरवाइज इस तरह की मस्तिष्क रेखा होने से नेटिव को थोड़ा तनाव और स्ट्रेस जीवन में परेशानियां दे सकता है। अदरवाइज इनकी मेमोरी काफी अच्छी रहेगी, क्योंकि यहाँ पर इनकी भाग्य रेखा, इनकी जो मस्तिष्क रेखा है यह डबल है और थोड़ा सा झुकाव होने की वजह से थोड़ी एंग्जाइटी की प्रॉब्लम नेटिव को परेशानियां दे सकती हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं इनकी लाइन ऑफ लाइफ को। आप देख सकते हैं इनकी जो लाइफ की लाइन है यानी जीवन की रेखा यहां से शुरू होकर एक लंबी रेखा के रूप में इनके हाथ में आपको नजर आएगी। इस तरह की लंबी लाइफ लाइन का होना इंडिकेट करता है कि नेटिव की जो एज है लंबी रहेगी। बीच में कुछ स्ट्रेस लाइंस होने की वजह से कुछ माइनर हेल्थ इश्यूज का सामना नेटिव को करना पड़ सकता है। अदरवाइज लगभग 75 से लेकर 80 के आसपास की एज ऐसे व्यक्ति के जीवन में देखने को मिलती है। और इनकी जहां पर लाइफ लाइन खत्म होती है वहां पर एक बहुत अच्छा फिश का चिन्ह, इस सर्कल के अंदर आप देखोगे आपको एक मछली नुमा आकृति नजर आएगी, कुछ इस तरह से यह बन रही है। आपको ड्रॉ कर कर दिखाना चाहूंगा। कुछ इस तरह की रेखाओं से एक क्लियर फिश की आकृति इनके हाथ में बनती हुई आपको नजर आएगी। और ऐसा चिन्ह हाथ पर होना जीवन में कई बार अचानक धन लाभ देता है। ऐसे व्यक्ति को शेयर मार्केट से, लॉटरी से, इंश्योरेंस के माध्यम से, पुश्तैनी ज़मीन जायदाद यानी इनहेरिटेंस के माध्यम से धन की प्राप्ति जीवन में होती है। कई बार अचानक धन लाभ भी ऐसी व्यक्ति, ऐसे व्यक्ति के जीवन में आपको देखने को मिलेंगे। इस तरह का फिश का चिन्ह होना नेटिव को काफ़ी लकी बनाता है। ऐसे व्यक्ति को लंबी दूरी की यात्राएं करने के मौके मिलते हैं। जीवन में एक से अधिक बार फॉरेन ट्रैवल करने के मौके भी इस तरह के फिश के सिंबल की वजह से नेटिव को मिलते हैं। अगर हम इनके शुक्र यानी वीनस माउंट की बात करें तो यह जो एरिया है जो मैं अभी सर्कल कर रहा हूं, यह वीनस का एरिया यानी शुक्र पर्वत कहलाता है। और जिन लोगों का यह माउंट उठा हुआ हो, ऐसे व्यक्ति को अपने जीवन में हर तरह की सुख सुविधाएं ज़रूर मिलती हैं। ऐसा व्यक्ति अपने जीवन में हर तरह के कंफर्ट्स को एंजॉय कर पाता है। आप देख सकते हैं इनके शुक्र पर्वत पर आपको कुछ हल्की आड़ी रेखाएं भी नजर आ रही होंगी, जिन्हें हम वरी लाइंस यानी चिंता की रेखाएं कहते हैं। ऐसी रेखाएं होने से कुछ न कुछ परेशानियां अपने पारिवारिक जीवन को लेकर नेटिव को आती हैं। मैरिड लाइफ में थोड़ा डिले होना या मैरिड लाइफ में कुछ दिक्कतों का आना भी इस तरह की रेखाओं की वजह से पॉसिबल रहता है। अगर हम इनके चंद्र पर्वत की बात करें तो आप देख सकते हैं चंद्र पर्वत का एरिया काफ़ी अच्छा नजर आएगा आपको। कुछ बारीक रेखाएं इस तरह से ऊपर की तरफ उठती हुई, जिस तरह से यह रेखाएं बन रही हैं, यह रेखाएं जीवन में कई बार लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल को इंडिकेट करती हैं। यहाँ पर आड़ी रेखाएं होना बिल्कुल साइड के एरिया पर नेटिव को शॉर्ट ट्रैवल्स भी काफ़ी देता है, लेकिन साथ ही साथ बेचैनी की, एंग्जाइटी की समस्या भी चंद्र पर्वत पर काफ़ी सारी रेखाएं होने की वजह से नेटिव को रह सकती है। तो दोस्तों ये कुछ एनालिसिस थे इनके हैंड के बारे में, और मेरी कोशिश यही रहती है कि सभी सवालों के जवाब एक ही वीडियो के थ्रू दे पाऊं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई चिन्ह या सवाल रह जाता है, तो इनसे रिक्वेस्ट है कि अगर इनका कोई क्वेश्चन पेंडिंग है तो मुझे WhatsApp पर मैसेज करें। मेरा वीडियो वॉच करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।